मैं अ, को, कोलकाता में टू बी एच के में अकेला रहता था और उस टाइम भी हॉरर मूवी देखता था।
सही है। तो अकेलापन पसंद नहीं होगा फिर।
मतलब कोई था क्या मेरे साथ? अकेला नहीं था क्या मैं?
भाई ऐसी मूवीज देखोगे तो लगेगा ही कि साथ में कोई तो है। कोई तो है।
नहीं मजा आता है। हॉरर मूवी का एक अलग मजा होता है। हॉरर मूवी देखा मैं लेकिन कोई कोई बोरिंग लगता है।
एक हमारी मैडम थी।
हम्म।
एक हमारी मैडम थी तो वो कह रही कि मैं मतलब हॉरर मूवीज ऐसे देखती थी कि पूरे एलसीडी स्क्रीन पे लगा के एकदम बढ़िया से।
अरे हॉरर मूवीज का मैं बताता हूँ एक स्टोरी याद आया है। मजा आएगा सुनोगे तो।
हाँ बताओ बताओ बताओ। स्टोरीज ही तो चाहिए स्टोरीज ही तो चाहिए।
अच्छा पहले बता देता हूँ सुनो। अ, सुनो हॉस्टल की स्टोरी है।
मैं मैं किताब लिख रहा हूँ।
हम लोग अच्छा ठीक है तो ये स्टोरी जरूर जाएगा। तो क्योंकि बहुत फनी स्टोरी है ये।
हम्म।
आ, हम लोग फर्स्ट ईयर में थे तो हॉस्टल में जैसे जाओगे ना तो आ, कोई भी हॉस्टल में जाओ क्या पता वहाँ के सीनियर्स हल्ला उड़ा के निकल जाते थे कि हॉस्टल भूता है।
हम्म।
मतलब भूत यहाँ है भ- भटकती लड़की का आत्मा है या यहाँ इस रूम में इस बंदे ने सुसाइड कर लिया था।
हाँ।
तो ऐसा बहुत सारा स्टोरी चलते रहता था। और हम लोग के फ्रेंड सर्कल में मतलब उस टाइम नए नए हम लोग मिले थे एक लड़का था उसका नाम था ओमजीत भैरा।
हम्म। हम्म।
उधर ही का था भुवनेश्वर का ही था।
नाम ले सकते हो ना?
ठीक है तो हाँ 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 कोई इशू नहीं है अपना
कल को मतलब मतलब कल वो कल को मेरे पे मानहानि का केस आ, आ रहा है कि आ, क्या है क्या कहते हैं मानहानि को इंग्लिश में क्या कहते हैं क्या कहते हैं यार?
नहीं करेगा। अ,
तो साला वर्ड नहीं आते ना।
मान अब छोड़ दो देखा जाएगा।
हाँ छोड़ो।
कमेंट कर देना प्लीज कमेंट कर।
हाँ ठीक। हाँ कमेंट
उस ऑडियंस को करने का मौका दो।
हाँ।
आ, फिर आ, वो जो बंदा था वो बहुत डरता था।
हाँ। हम्म,
बहुत मतलब बहुत ज्यादा डरता था। ठीक है मतलब ऐसा था ना कि अ, कोई उधर कोई अगर दरवाजा कहीं कोई कस के बंद कर दिया तो ऐसे शौक में चला जाएगा कि भाई क्या हो गया वैसा था।
मेरी तरह।
मतलब हल्का सा मैं डर जाता था। तो वो नया नया था हम लोग एक दो दिन मिले थे। हॉस्टल में आए हुए लगता है सेकंड डे ही था हॉस्टल का। तो बातचीत होता है जैसे हॉस्टल पे जाते हैं कि अगल बगल रूम में कोई लड़का आया है तो चलो बात कर लिया जाए हो जाए। और हम लोग के एरिया में ना अ, सिख लोग उतना नहीं है ठीक है?
हम्म।
मतलब बहुत कम है। हम्म, सिख लोग बहुत कम है तो अ, वही उसी लड़के का रूममेट था एक अ, सिख लड़का था उसका क्या नाम था मेरे को याद नहीं क्योंकि उससे फिर उसका फ्रेंड सर्किल अलग हो गया फिर हम लोग सब अलग हो गए।
Let's call him Harpreet.
हाँ चलो ठीक है हरप्रीत। हरप्रीत नाम का बंदा था और इधर अ, सिख लोग को देखना उतना भुवनेश्वर में उतना कॉमन नहीं है बहुत कम दिखेंगे। दिल्ली में तो कॉमन होगा। ठीक है तो इधर पंजाब के लोग वैसा कोई है ही नहीं। ठीक है तो उस, उससे भी इंटरेक्शन हो ठीक है पंज सिख।
नहीं पंजाबी नहीं सिख बोलो खाली। लोगों को इसमें भी आजकल दिक्कत हो जाती है।
नहीं तो अब ज्यादा लोग वहीं रहते हैं, सिख का पॉपुलेशन ज्यादा तो वही बोलेंगे ना, वो कॉमन सी बात है।
हाँ वो हमें हमें एकदम समझ आता है बट वही है ना कि वो जो चौसठ पैंसठ लोग इस वीडियो को देखने वाले हैं उनमें से तीन चार ये होंगे। <laughs> तो हाँ तो सिख बंदा था तो
अब क्या पता अब मेरे स्टोरी से भी ऑफेंड ना हो जाए, क्या पता इतना ही ऑफेंड होने का जमाना आ गया तो।
हाँ तो
तो वो बंदा था, वो नया नया आया था, वो वो बंदा नया नया आया था और ये लड़का पूरा डरपोक।
अरे बहुत मतलब कुछ नहीं हाँ।
तो हम लोग के हॉस्टल में ऐसे तीन बेड रहता था, एक इधर इधर, एक विंडो के साइड।
हम्म। हम्म।
विंडो के साइड वाला वो हरप्रीत ने ले लिया, ठीक है। मेरा जो फ्रेंड था वो इस कोने वाला जो डोर के साइड था, मतलब एकदम बीच में एक कोई और बंदा है और इधर वाला जो डोर के साइड है वो इधर एक बंदा है, ठीक है।
हम्म।
अब क्या हुआ, आ, रात में एक डेढ़ बजा था, तो भुवनेश्वर में बहुत गर्मी रहती है, मतलब इतना ह्यूमिडिटी रहेगा ना कि पागल हो जाओगे। जैसे दिल्ली का कैसा है या फिर कहीं और भी जाओगे तो ड्राई मौसम है थोड़ा, उधर का है कि भाई ह्यूमिडिटी इतना रहेगा ना कि चिप चिप होते रहेगा, हमेशा लगेगा कि ऑयली स्किन हो गया है या फिर वैसा फील होगा कि नहा लिया जाए, बस नहा लिया जाए, बस यही फील करोगे, दिन में चार बार नहाते ही रहोगे।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो रात के डेढ़ दो बजे होंगे, वो जो हरप्रीत है उसको गर्मी वर्मी लगा, उसने अपना पगड़ी वगड़ी खोला, नहाया, आया, विंडो के पास जाके तौलिए से ऐसे कर रहा है, और इधर जो डोर के पास डरपोक फ्रेंड है मेरा, वो ऐसे सोया हुआ है, हल्का सा उसका नींद खुला, देखा कि कोई लंबे बाल वाली औरत खड़ी है खिड़की पे। ये डरा पूरा, भूत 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 चिल्लाते हुए पूरा कॉरिडोर में। अब ये सुन के मतलब हम लोग रात का डेढ़ बजे सब, अरे क्या हुआ यार, क्या कर रहा है, हम लोग भी बाहर निकले। उधर से वो जो सिख लड़का था वो भी डर गया, वो भी खुले बाल के साथ कॉरिडोर में भूत भूत भूत। भाई वो जो दिन था बहुत फनी था भाई, उससे डर रहे, फिर उसके बाद बाहर निकल के सब देख रहा है कि सब इसी को भूत समझ रहा है कि ऑब्वियस है बॉयज हॉस्टल में लम, इतने लंबे बाल के साथ किसी को देखने का कोई आदत है नहीं, सबने पे और किसी को देख लिया कॉरिडोर में भागते हुए तो बस सबकी हालत खराब।
हाँ,
फिर बोला अरे मैं हूँ हरप्रीत, मैं हूँ हरप्रीत, मैं हूँ हरप्रीत। बोले अरे भाई तू है, बताना ना चाहिए था, हम लोग का तो हालत खराब, सब भाग रहे ऐसी।
सही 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 सही।
और फिर ये इंसिडेंट, ये इंसिडेंट तो कॉमेडी में निकल गया। दूसरे तीसरे फ्लोर पे हल्ला सच में उड़ा हुआ है कि सेकंड फ्लोर पे भूत दिखा है, उन लोग को पता नहीं कि ये एज अ कॉमेडी निकल चुका है ये बात। अब ये एक अलग स्टोरी उनके लिए है कि अब भाई उधर अलग डिस्कशन चल रहा है, सेकंड फ्लोर पे एक लड़की दिखी बाल सुखाते हुए, भाई अब सबके हालत खराब, अब ये अलग स्टोरी चल रहा है उनका।
अब
तो ऐसा ऐसा बहुत इंसिडेंट होते रहता था।
सही सही सही। अब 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 ये जनरेशंस को दी जाएगी।
हम्म अब यही यही ना, अब ये र्यूमर बन गया,
नहीं यार बाल वाला में
अब ये र्यूमर बन गया, अब ये किसी और को सुना दिया जाएगा, वो होते जाता है ना कि एक एक इंसिडेंट ऐड करते जाएगा। अब वो लड़की थी, धीरे धीरे लड़की और एक बच्चा भी हो जाएगा, फिर एक बच्ची भी हो जाएगी, वो मसाला ऐड होते जाएगा।
सही सही सही।